Hello friends, welcome to Shilpa's kitchen and recipes. आज मैं शेयर करने वाली हूँ कश्मीरी दम आलू की रेसिपी Restaurant Style. वीडियो को पूरा एंड तक देखें और अगर रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएँ ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुँचे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पे कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। अब मैंने यहाँ पे 250 ग्राम आलू लिए हैं। आलू को मैंने बॉईल करके छिलके निकाल लिए हैं और आलू को एक एक करके तेल में डालेंगे और मीडियम टू हाई फ्लेम पे आलू को गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। चार से पाँच मिनट बाद आप देख सकते हैं आलू में एक अच्छा सा गोल्डन कलर आ गया है। तो अब हम आलू को निकाल के साइड पे रख देंगे। अब मैंने यहाँ पे एक मिक्सर ग्राइंडर लिया है। मिक्सर ग्राइंडर में पंद्रह से बीस काजू डालेंगे। काजू को मैंने दो घंटे के लिए भिगो के रखा था। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और ग्राइंड कर लेंगे। अब मैंने यहाँ पे एक कटोरी लिया है। कटोरी में दो छोटा चम्मच Kashmiri red chilli powder डालेंगे और इसमें पानी डालेंगे और एक पेस्ट बना लेंगे। अब इसे हम साइड में रख देंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे और कढ़ाई में तीन बड़ा चम्मच तेल डालेंगे और एक बड़ा चम्मच घी ऐड करेंगे। आप चाहे तो दम आलू को सिर्फ तेल से भी बना सकते हैं, लेकिन घी ऐड करने से दम आलू का स्वाद और बढ़ जाता है। और घी जब अच्छे से मेल्ट हो जाए तब हम इसमें कुछ खड़े मसाले ऐड करेंगे। खड़े मसाले में मैंने दो सूखी लाल मिर्च, दो तेज़पत्ता, तीन लौंग, चार से पाँच काली मिर्च, एक बड़ी इलायची, एक इंच दालचीनी और एक छोटी इलायची लिया है। सारे खड़े मसाले को तेल में ऐड करेंगे और साथ ही आधे छोटी चम्मच जीरा ऐड करेंगे और सारे खड़े मसाले को कुछ सेकंड्स के लिए तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे ताकि खड़े मसाले का फ्लेवर तेल में अच्छे से आ जाए। अब इसमें दो बड़े साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ ऐड करेंगे और प्याज को चार से पाँच मिनट के लिए मीडियम टू हाई फ्लेम पे गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। अब आप देख सकते हैं प्याज अच्छे से फ्राई हो गया है। तो अब हम इसमें रेड चिली का पेस्ट ऐड करेंगे जो हमने कश्मीरी रेड चिली और पानी मिला के बनाया था, और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और तेल में अच्छे से फ्राई कर लेंगे दो मिनट के लिए। कश्मीरी रेड चिली को तेल में अच्छे से फ्राई करने से दम आलू में एक बहुत अच्छा कलर आएगा। अब इसमें फाइनली चॉप्ड किया हुआ टमाटर ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे दो मीडियम साइज़ के टमाटर लिए हैं और थोड़ा सा नमक डाल देंगे, मिक्स कर लेंगे।
कढ़ाई को ढक देंगे और टमाटर को बीच-बीच में चलाते हुए लो फ्लेम पे गलने तक पकने देंगे। पाँच से छः मिनट बाद आप देख सकते हैं टमाटर अच्छे से गल चुका है। एक बार मिक्स कर लेंगे और इसमें आधी छोटी चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को अच्छे से और लो फ्लेम पे एक से दो मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब हम इसमें रेडी किया हुआ काजू का पेस्ट ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे इसे अच्छे से और चलाते हुए एक मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें एक कप पानी ऐड करेंगे। मिक्स कर लेंगे पानी को मसालों के साथ अच्छे से। अब इसमें आधी छोटी चम्मच कसूरी मेथी, आधी छोटी चम्मच चीनी और आधी छोटी चम्मच Garam masala ऐड करेंगे। मैंने यहाँ पे एवरेस्ट का शाही Garam masala यूज़ किया है। मिक्स कर लेंगे सारे मसाले को और ग्रेवी में मीडियम फ्लेम पे उबाल आने देंगे। और ग्रेवी में जैसे ही उबाल आए अब हम आलू लेंगे और आलू को फॉर्क से ऐसे प्रिक कर लेंगे और ग्रेवी में डालेंगे। इससे आलू में ग्रेवी अच्छे से एब्जॉर्ब होगा। मिक्स कर लेंगे आलू को ग्रेवी में अच्छे से। कढ़ाई को कवर कर देंगे और लो फ्लेम पे इसे ढक के आलू को 10 मिनट के लिए दम देंगे। 10 मिनट बाद आप देख सकते हैं हमारा बहुत ही टेस्टी कश्मीरी दम आलू रेडी है। मिक्स कर लेंगे एक बार। अब इसमें थोड़े से कटे हुए फ्रेश हरा धनिया डालेंगे और हमारा Restaurant Style Kashmiri dum aloo ready है सर्व करने के लिए। आप इस दम आलू को फ्राइड राइस, नान, कुलचे के साथ सर्व कर सकते हैं। आप इस रेसिपी को एक बार घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और अपना एक्सपीरियंस शेयर ज़रूर कीजिए कमेंट्स के थ्रू। अगर आपको मेरी आज की ये रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल बटन को भी ज़रूर दबाएं ताकि मेरे आने वाली हर नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे।